हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? अभी हम देखते हैं आपके पर्सन की नेक्स्ट 72 आवर्स में क्या एनर्जी रहेगी। हमारे पास दो पाइल हैं। फर्स्ट पाइल है पिंक पाइल, इसमें अगर आपके Partner के इनिशियल आते हैं तो ये पाइल आपके लिए है, और अगर आपके Partner की इनिशियल्स येलो पाइल में आते हैं तो ये पाइल आपके लिए है। तो पाइल चुन लीजिए, वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। I hope guys आपने पाइल चुन ली होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पाइल की रीडिंग। जिन्होंने भी पिंक पाइल को चुना है और इसमें आपके Partner के इनिशियल्स आते हैं वो हम देखेंगे, ठीक है, कि आपके पर्सन की क्या एनर्जी रहेगी। सबसे पहले तो ओवरऑल एनर्जी देख लेते हैं आपके लिए। एनर्जी ओरेकल डेक से आपके लिए क्या एनर्जी निकल कर आ रही है आपके पर्सन की, ठीक है। वाओ, खुश हो जाइए गाइस, दोनों ही कार्ड देखिए, ठीक है। आपकी खुशियों को नजर ना लगे किसी की भी। बॉटम ऑफ the deck है एक्शन, ये तो हमने निकाली ओवरऑल एनर्जी। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगी यहाँ पर कि अभी आपके पर्सन जो हैं आपको सपोर्ट करना चाहते हैं, फाइनेंशियली आपको सपोर्ट करना चाहते हैं और हर तरह की खुशी आपकी झोली में डाल देना चाहते हैं। ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि हो सकता है कि पहले आपको उन्होंने बिल्कुल भी अहमियत नहीं दी, पहले आपको ये सारी खुशियाँ उन्होंने नहीं दी, पहले आपको इन चीज़ों से वंचित रखा, लेकिन अभी मुझे दिखाई दे रहा है कि डिवाइन का जो है आशीर्वाद आपको मिल रहा है, डिवाइन की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर आ रही हैं। इसी वजह से आपके पर्सन जो है अपने फाइनेंस को आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, आपको सपोर्ट करना चाहते हैं। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि वो आपके साथ में अपनी हैप्पी फैमिली देखते हैं, आपके साथ अपने बच्चे देखते हैं। हो सकता है कि आपको एक लड़का और एक लड़की हो सकती है, या फिर आपके पास में दो लड़के और एक लड़की हो सकती हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है और कुछ एक के पास में मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है कि दो लड़कियाँ भी हो सकती हैं। आप लोग जो है एक हैप्पी फैमिली बनाना चाहते हैं और यहाँ पर जो है आपके पर्सन जो है इंद्रधनुष आप देख सकते हैं, यही सातों रंग आपके जीवन में लाना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि गाइस की वो काफ़ी टाइम से मैनिफेस्ट कर रहे थे आपको और इसी वजह से ये सारी चीज़ें हुई हैं। और मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आप भी यही चाहते थे अपनी लाइफ में, और वो और आप जो है दोनों मिरर कर रहे हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि गाइस की आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे ऐसा भी लगता है कि आप मेरे व्यूअर्स भी उनके बारे में बहुत ज़्यादा सोचती हैं और वो भी आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। हो सकता है कि वो कोई टीचिंग प्रोफेशन में हो सकते हैं, ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और सारे दिन रात आपके बारे में ही सोचते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट जो कार्ड मुझे मिला है, मुझे तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस कि आपके पर्सन जो है एक्शन लेने वाले हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और आप रेडी हो जाइए आगे बढ़ने के लिए उनके साथ में। अभी वो आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ लेकर आ रहे हैं, आपको वो ढेर सारी खुशियाँ देना चाहते हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर तो बहुत ही पॉजिटिव कार्ड मिले हैं। और देख लेते हैं आपके लिए क्या आता है टैरो से। एंजल्स प्लीज मुझे गाइड करिए, मेरे व्यूअर्स के लिए क्या आ रहा है, फर्स्ट पाइल वालों के लिए क्या आ रहा है, फर्स्ट पाइल जिन्होंने भी चुनी है उनके लिए क्या आ रहा है। देखिए आपको काफ़ी टाइम से वो मैनिफेस्ट कर रहे थे, यहाँ पर दो दो कार्ड मिले हैं, मैनिफेस्टेशन का इस्तेमाल कर रहे थे वो, ठीक है। और कहीं ना कहीं आप भी मेरे व्यूअर्स ऐसा ही कर रहे थे। देखिए ये रिवर्स में आए पेज ऑफ सोर्ड्स। पहले वो आपको बहुत ज़्यादा परेशान करते थे, टॉर्चर करते थे, हार्श वर्ड का इस्तेमाल करते थे, मैनिपुलेट करते थे, और मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि घर से निकालना, ठीक है, आपकी बिल्कुल इज्जत नहीं करना, बिल्कुल भी आपकी रेस्पेक्ट नहीं करते थे। यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि बार बार वो आपकी बेइज्जती करते थे, तो अब ये रिवर्स में आया है, वो अभी ऐसा नहीं करना चाहते, वो आपके साथ में एक हैप्पी फैमिली बनाना चाहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है टू ऑफ पेंटिकल्स। वो जगल भी कर रहे हैं, हो सकता है कि अपने जॉब करियर में और अपने रिलेशनशिप में जगल कर रहे हो कि मैं कैसे क्या करूँ, कैसे इसको मैनेज करूँ, या अपने थॉट्स में जगल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। उनको मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो ज़्यादातर तो ओवर थिंक कर रहे हैं या फिर ज़्यादा जो है उलझे हुए हैं अपने थॉट्स में ही, क्योंकि यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। या तो आपके Partner की लाइफ में कोई लेडी है, यानी कि उनकी मदर हो सकती है, वो नहीं मान रही है क्योंकि आपके पर्सन की एनर्जी चेंज हो रही है, लेकिन वो नहीं मान रही है कि ये रिलेशनशिप ठीक हो और आपके Partner जो है आपकी तरफ आए और आप हैप्पी फैमिली बनाएं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। या फिर इस तरह भी हो सकता है कि आप मेरे व्यूअर्स नहीं मान रहे हो, ठीक है, कि आप जो है सोर्स लेकर बैठे कि अभी मैं किसी को अपनी लाइफ में एंट्री नहीं देने वाला या नहीं देने वाली, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं इस पर्सन से, आप बहुत ज़्यादा जो है इस पर्सन को झेल चुके हैं, बार बार ये पर्सन आपको पेन देकर चला जाता है, आता है आपकी लाइफ में पेन देता है फिर चला जाता है। इस तरह की एनर्जी शायद मुझे दिखाई दे रही है कि आपकी लाइफ में ऐसा होता होगा और इसी वजह से आप तलवार लेकर बैठ गए हैं कि अभी मैं किसी को एंट्री नहीं दूंगा या नहीं दूंगी, ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट मैं देखूँ यहाँ पर तो वो वो ये सोच रहे हैं और उनको डर लग रहा है कि मैं एक्शन तो लूं, लेकिन अगर मैंने एक्शन लिया तो मैं अगर अपने Partner से बात करूंगा तो हार्श वर्ड का इस्तेमाल हो सकता है, यानी कि हमारी बात बिगड़ सकती है, पता नहीं क्या होगा, क्योंकि आप मेरे व्यूअर्स जो हैं उनकी बात सुनने के लिए रेडी नहीं है। अब रेडी भी तो कैसे हों, जो पर्सन धोखे पे धोखा देता है, जो पर्सन भागता रहता है, जो पर्सन टॉर्चर करता है, जो पर्सन इतना दुख देता है और बिल्कुल परवाह नहीं करता है, उस पर्सन पर ट्रस्ट किया जा सकता है क्या? कभी भी नहीं किया जा सकता, ठीक है। अब ये पर्सन सुधर कर आ रहा है तो क्या कोई पर नोट पर लिख करके लेकर आ रहा है कि या लिखवा करके लेके आ रहा है? क्या सबूत है इसके पास कि ये पर्सन सुधर कर आ रहा है? ये प्रूव करेगा तभी तो होगा ना। और एक दिन दो दिन इसने चिकनी चुपड़ी बातें बनाई और फिर से ये वैसा ही हो गया तो फिर क्या करेंगे आप? तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन, वैसे तो मुझे यहाँ पर इसकी एनर्जी चेंज दिखाई दे रही है, लेकिन आपकी लाइफ है, आपका डिसीजन है, आप इस पर्सन को अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं कि नहीं लाना चाहते हैं, वो आप मेरे व्यूअर्स का डिसीजन है, मेरा डिसीजन नहीं है। सिर्फ आपको ये बताना चाह रही हूँ कि इस पर्सन की एनर्जी चेंज हो गई है, ठीक है। अब आप देखना आपका क्या डिसीजन होगा, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि ये आपके प्रति बहुत ज़्यादा एडिक्टेड है, इसको एडिक्शन है आपसे। कहने का मतलब है कि ये आपके ब्यूटी के ऊपर मरता है और इसको कोई मतलब नहीं है, मुझे तो ऐसा दिखाई दे रहा है। ये सिर्फ आपके फिजिकल फीचर्स को देख करके अट्रैक्शन फील करता है, ठीक है। ये काफ़ी स्पिरिचुअल भी हो रहा है अभी, ठीक है। गॉड में बिलीव करने लग गए हैं। पहले तो इसके लिए गॉड नाम की कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन अभी ये गॉड में बिलीव करने लग गए हैं। क्वीन ऑफ कप्स, ये अपने प्यार का इजहार नहीं करना चाहता, लेकिन ये प्यार करता है, कभी भी नहीं करता ये इजहार तो, ठीक है। और मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये आप हो सकता है इनके थ्रोट चक्र में ब्लॉकेज हो या इनको शर्म आती हो, ठीक है, या आपके मुंह से ही सुनना चाहते हो बार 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 कि आप बताइए मुझे कितना प्यार करते हैं, ठीक है, लेकिन ये कभी नहीं बताएगा ये पर्सन। वो काफ़ी डिफेंस करके चल रहे हैं अपने आप को, काफ़ी डिफेंसिव भी हो रहे हैं। ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कभी मैंने एक्शन लिया और कभी फिर से लड़ाई झगड़ा हो गया तो मैं क्या करूँगा, इस तरह की एनर्जी दिखाई दे रही है। और मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है कि जजमेंट टाइम है गाइस, यूनिवर्स सब कुछ देख रहा है। अभी तक जो आपके साथ हुआ था वो भी देखा है, अभी जो हो रहा है वो भी देख रहे हैं यूनिवर्स और एंजल्स, इसलिए जजमेंट टाइम है। तो आप देखिए कि आपके साथ जस्टिस जरूर होगा, आपके साथ जिसने बुरा किया उसको सजा जरूर मिलेगी और आपको जस्टिस जरूर मिलेगा। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। तो ये थी आपके पर्सन की एनर्जी। अभी मैं देख लेती हूँ उनकी तरफ से कुछ लव मैसेज।
देखिए, ये अभी तक डिवाइन टाइम का इंतजार कर रहे थे, लेकिन मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि डिवाइन टाइम आ गया है, इसी वजह से इनकी एनर्जी चेंज हुई है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। कम्युनिकेशन, इनकी तरफ से कम्युनिकेशन आ सकता है, तो मैंने बताया भी था आपको कि कम्युनिकेशन आ सकता है और इसी वजह से वो डर रहे हैं कि मैं एक्शन लेना चाहता हूँ, लेकिन अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो क्या करूँगा। लव लाइफ, वो आपके साथ अपनी लव लाइफ देखते हैं, ठीक है। वो कह रहे हैं कि हम एक दूसरे के लिए बने हैं। पाइसिस हो सकता है आपके Partner पाइसिस हो सकते हैं, अक्टूबर हो सकता है आपके लिए लकी हो या आपके Partner के लिए, अप्रैल हो सकता है आपके लिए, आपके Partner के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जब भी मैं आपको याद करता हूँ तो मुझे बटरफ्लाई दिखती है, जब से तुमको देखा है सनम क्या कहें कितनी है बेचैन। ये सॉन्ग आपको या आपके Partner को पसंद होगा, ठीक है। तो ये थी फर्स्ट पाइल की रीडिंग। I hope guys ये रीडिंग आपको रेजोनेट हुई। रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching, till next video, take care, bye bye. Hello pile number two, जिन्होंने पाइल नंबर टू को चुना है उसकी हम रीडिंग देखेंगे कि आपके पर्सन की क्या एनर्जी है, आपको लेकर वो क्या सोच रहे हैं, क्या एक्शन लेंगे, एक्शन पर ज़्यादा ध्यान देंगे, ठीक है। चलिए पहले हम ओवरऑल एनर्जी देख लेते हैं, आपके पर्सन की ओवरऑल एनर्जी क्या है। देखिए गाइस, कुछ गाने के बोल मुझे चैनल हुए हैं कि मैंने ये दिल तेरे नाम कर दिया, कुछ ऐसा कोई सॉन्ग है, अभी अभी मुझे ये वर्डिंग याद आई है। तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन ने वाकई में ही आप अपना दिल जो है आपके नाम कर दिया। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि पास्ट में आप लोगों के बीच में काफ़ी जो है कुछ उल्टा पुल्टा हुआ है, यानी कि आप लोगों की लाइफ में काफ़ी परेशानियाँ रही हैं, बहुत दुख देखे हैं आप दो, दोनों ने, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अभी आप मेरे व्यूअर्स कहेंगे कि मैंने ही देखे हैं सारे दुख तो ठीक है, तो चाहे आपने देखे हैं चाहे उन्होंने देखे हैं, लेकिन आप लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम तो आई है, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, तो उनकी हीलिंग चल रही है। और गाइज मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि डोर टू रोमांस, आपकी लाइफ में रोमांस तो आएगा, ठीक है, उसके दरवाजे ओपन हो रहे हैं और कहीं ना कहीं उनका दिल आपके पास में ही है। और ये चाबी, जैसे दिल तो धड़कना ही बंद हो गया और चाबी तो आप ही के पास में हो, इसीलिए वो आपको अप्रोच करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि अभी आपकी बहुत ज़्यादा याद सता रही है और मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है कि वो आपका काफ़ी अप्रिशिएट भी करते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ बैठते हैं तब भी, अपनी फैमिली में बैठते हैं तभी भी, ठीक है। कभी तो उनका मूड अच्छा होता होगा तब तो अप्रिशिएट करते होंगे आपको, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब आप ये कहेंगे ऐसा बंदा कभी अप्रिशिएट कर सकता है जो मुझे मारता है, जो मुझे घर से निकालता है, जो मुझे उल्टी सीधी गाली देता है, जो मेरी फैमिली को उल्टी सीधी गाली देता है, जो इतना टॉर्चर करता है, जो हमें छोड़कर चला गया, अब वो पर्सन कैसे अप्रिशिएट कर सकता है? तो गाइस हर टाइम इंसान एक जैसा नहीं होता है, उसकी दिमाग में कुछ थॉट्स ऐसे भी आते हैं कि कभी-कभी जो है वो अपने दुश्मन की भी जो है तारीफ कर देता है, ठीक है। तो आप ऐसा ही समझ लीजिए, यहाँ पर तो मुझे ऐसा ही दिखाई दे रहा है कि आप हो सकता है कि काफ़ी अपने आप में ग्रो कर गए हों, जब से आपके पर्सन आपसे दूर हुए हैं तो आपने बहुत तरक्की की हो, या तो आपने अपने परिवार को अच्छे से संभाल लिया है। अगर आप हाउस वाइफ है तो अपने बच्चों का और अपना जो है अच्छे से ख्याल रखा है, पीछे से आपने बिल्कुल भी जो है किसी को ये एहसास नहीं होने दिया कि मैं बहुत दुखी हूँ या मैं बहुत दुखी था या हूँ, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है कि आपने अपनी लाइफ में अपने आप को अच्छे से मैनेज कर लिया है, अपने बच्चों के साथ में आप खुश रहते हैं, अपने बच्चों की सारी ख्वाहिशें आप पूरे करते हैं, चाहे आप जॉब करियर में हैं या नहीं हैं, चाहे आप जो है हाउस वाइफ है, जैसे भी हैं, आपकी तारीफ वो बहुत करते हैं, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। अब मुझे यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है गाइस कि वो आपकी लाइफ में अबंडेंस लाना चाहते हैं, खुशियाँ लाना चाहते हैं। जो कभी आपने उनकी कभी केयर की थी ना, वो अभी आपकी केयर करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। कुछ लोग यहाँ पर ट्विन फ्लेम जर्नी पर भी हो सकते हैं, जब वो आपको याद करते हैं तो उनको बटरफ्लाई दिखती होंगी या फिर मधुमक्खी दिखती होंगी, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और हो सकता है कि उनको या आपको इलेवन इलेवन दिखते हों, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि अभी वो सारी खुशियाँ आपको देना चाहते हैं। उन्होंने अपना दिल तो आपके नाम ही कर दिया था और अभी तक वो उस बात को पकड़े बैठे हैं कि मैंने तो एक बार अपना दिल जो है अपने Partner को दे दिया, लेकिन बीच में आप लोगों के बीच में जो दूरियां आई थी वो एक मजबूरी समझ लीजिए या फिर आप एक कर्मा समझ लीजिए, कुछ भी समझ लीजिए कि जैसे दिमाग पर पर्दा पड़ गया हो, इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है कि हो सकता है किसी ने ब्लैक मैजिक करवाया हो सकता है कि आपके Partner के थर्ड पार्टी में कर्मा थे, इसी वजह से आपको छोड़कर गए। जो भी सिचुएशन रही है आपकी वो एक समझ लीजिए कि डिवाइन का ही उसमें हाथ था और इसी वजह से वो आपसे सेपरेट हुए थे, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। तो चलिए अभी हम देखते हैं कि और क्या एनर्जी है उनकी।
देखिए बहुत उदास बैठे हैं, बहुत ज़्यादा उदास है कि मैं क्या करूं, कैसे स्टेप आगे लूं। जो पौधा उन्होंने बोया था ना, जो बीज डाले थे, वो आज इतना बड़ा पौधा हो गया। अभी वो उस पौधे को देखना चाहते हैं, यानी कि जो एफर्ट्स आपके साथ में उन्होंने लाइफ में लगाए थे, चाहे वो थोड़े दिन के लिए लगाए थे, लेकिन अभी उसमें वो फिर से आना चाहते हैं उसी लाइफ में, और वो देखना चाहते हैं कि वो पौधा कितना बड़ा हो गया, यानी कि जो एफर्ट्स आपके साथ में ज़िंदगी जीने के लिए लगाए थे उसी को ही वो आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो अपने दोस्तों में आपकी बहुत ज़्यादा चर्चा करते हैं, आपको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। ये कार्ड इसको क्लेरिफाई कर रहा है। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपकी तारीफों के पुल बांधे जा रहे हैं, ऐसा भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ। यहाँ पर मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि वो टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में थे, तो बहुत पेन में थे, हद से ज़्यादा पेन में थे, रात और दिन सो नहीं पा रहे थे, रातों की नींद हराम हो रही थी, सोच सोच करके उनका दिमाग फटा जा रहा था। और हो सकता है कि उनको कोई हेल्थ इशू भी हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हो सकता है उनको बैक पेन हो या कोई और मेजर हेल्थ इशू हो सकते हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो बहुत परेशान थे और अभी उस दुख से वो बाहर निकलना चाहते हैं और आपको जो है खुशी देना चाहते हैं, ठीक है, अपनी लाइफ में खुशी लाना चाहते हैं। और यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि एट ऑफ पेंटिकल्स, अभी आपका भी वो ख्याल रखना चाहते हैं और अपना भी। कहने का मतलब है कि आप दोनों मिलकर के अपनी ज़िंदगी को आगे ले जाना चाहते हैं, आप भी चाहते हैं और आपके पर्सन भी यही चाहते हैं, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि कोई ना कोई ऐसा पर्सन है, किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है यहाँ पर, कोई ना कोई आपकी लाइफ में ऐसा पर्सन है, चाहे आपकी फैमिली में हो सकता है कि वो पर्सन जो है वो आपको बहुत ही पैनी नज़र से देख रहा है। वो ये सोच रहा है कि चलो बेटा तुम तुम्हें ज़िंदगी तो जीने नहीं दूंगा मैं, चाहे कुछ हो जाए। यहाँ पर आपके फादर इन लॉ हो सकते हैं या फादर या फिर मदर इन लॉ, कोई भी हो सकता है, भैया भाभी देवर जेठ या ननद कोई भी हो सकती है। वो नहीं चाहते कि आपकी लाइफ में ये खुशियाँ आए, ठीक है। ये आपके पर्सन इस दुख से निकलना तो चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर ये बंदा बैठा हुआ है ना, ये नहीं निकलने देना चाहता। देखिए वो आपको प्यार भी करते हैं, मूड भी स्विंग होती है उनके, एक पल में ही तो डिसीजन ले लेते हैं कि आपके साथ पूरी जिंदगी बिताऊंगा, दूसरे ही पल वो फिर खिसक जाते हैं वापस, नहीं नहीं पता नहीं क्या होगा, ठीक है। दो मन दो मन बात होती है। फोर ऑफ वैंड्स, वो आपको कमिटमेंट देने की सोचते भी हैं, लेकिन डर पता किससे लगता है, ये किंग ऑफ सोर्ड्स है ना, ये बैठा हुआ है, किससे डर लगता है उसको। देखिए उनकी इंट्यूशन बता रही है कि आपको जाना तो उन्हीं के पास में है, यानी कि मेरे व्यूवर्स के पास में ही आना है।
और फिर भी उनको अकल नहीं आ रही है। देखिए हद की बात तो यहाँ पर है कि यूनिवर्स उनको बता रहा है, फिर उनके आगे ये छोटे मोटे इंसान क्या मायने रखते हैं। जब यूनिवर्स अपना रोल अदा कर रहा है, जब यूनिवर्स उनको बताना चाह रहा है कि तुम जाओ और अपने कर्म पूरे करो, फिर भी देखिए आपके पर्सन को इस पर्सन से डर लगता है। जो जिसको जाना उसी में है, भगवान के पास ही जाना है, इसको भी मिट्टी मिलना है, इसको भी मिट्टी मिलना है और आपको भी मिलना है। लेकिन ये एक पर्सन दूसरे पर्सन से कितना डर रहा है, इसको ये नहीं पता कि इसकी वजह से तेरे कर्म खराब हो रहे हैं, तेरे कर्म पूरे नहीं होंगे, उसको ये समझ में नहीं आता है। उसको दूसरा जन्म लेना पड़ जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन इस जन्म में इस पर्सन से वो निकल नहीं सकता बाहर, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हाँ, हो सकता है कि दो जन्म, तीन जन्म, एक जन्म, जितने भी लेने पड़ जाए वो ले लेगा वो बंदा आपका पर्सन। यानी कि मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं, लेकिन उसको इस पर्सन से डर लग रहा है। हद हो गई है। अरे कर्म करो, भगवान के पास जाना है सबको, ठीक है। यहाँ पर इस प्रकार की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। तो गाइस मुझे ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है कि वो एक्शन नहीं ले रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ सोच रहे हैं और इस बंदे से डर रहे हैं, किंग ऑफ सोर्ड से, ठीक है। यहाँ पर टावर, अगर वो आगे एक्शन लेते हैं और इस पर्सन को क्रॉस करके आपकी लाइफ में आते हैं तो टावर की संभावना है, इसलिए वो डर रहे हैं। तो ये टावर एक बार आ जाए, चार बार आ जाए, कम से कम कर्म तो पूरे हो जाए, आने दो ना उस टावर को। जब वो कहते ना, जब वो ओखली में सर दे दिया तो वो जो मुसल आएगा ना, उससे क्या डरना है, लगने दो। आपके पर्सन टावर से डर रहे हैं कि मैंने अगर अपनी फैमिली से एक स्टेप भी आगे उठाया तो टावर आएगा, और टावर आएगा तो फिर लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। अरे क्यों डर रहे हो, जिंदगी में सब आए अपने कर्म करने के लिए, करो आगे बढ़ करके, ठीक है। मुझे तो यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है। देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ पर फैमिली इन्वॉल्व है बहुत जबरदस्त तरीके से आपकी लाइफ को खराब कर रही है, क्योंकि उनके पास फाइनेंस ज्यादा है। यहाँ पर पेंटिकल्स का आप कार्ड देख सकते हैं, उनके पास गाड़ी, बंगला, मकान सब कुछ है, और ये पर्सन जो है इसमें इतनी ईगो भरी हुई है और इसी वजह से आपके पर्सन डर रहे हैं और वो आपकी तरफ नहीं आ पा रहे हैं। लोगों में आपकी चर्चा करते हैं, उसका क्या फायदा है जब वो अपने कर्म ही नहीं करने के लिए आ रहे तो, ठीक है। लेकिन एक्शन नहीं ले रहे क्योंकि डर लग रहा है उनको। आप बैठे रहो वहीं पे, ठीक है। तो हो सकता है कि ये आपको नेक्स्ट जन्म में आपको अप्रोच करे, या उससे भी नेक्स्ट जन्म में मिले, या उससे नेक्स्ट जन्म में मिले, लेकिन इनके कर्मा तो आपके साथ बंधे हुए हैं, वो तो पूरे करने पड़ेंगे, ठीक है। तो गाइज अभी मैं देख लेती हूँ आपके पर्सन की तरफ से कुछ लव मैसेज। मुझे ये पर्सन एक्शन लेता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि इसको फियर्स बहुत ज्यादा है, छोटे बच्चों की तरह। चलिए देख लेते हैं और आपके लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या जिंदगी जिएंगे इंसान ऐसे।
देखिए वो आपकी फोटो को देखते हैं, उसी से गुजारा कर लेंगे। एक हसीना थी एक दीवाना था, हो सकता है ये आपके आपके Partner को पसंद हो ये सॉन्ग। तुम चलती हो तो खुशबू उड़ती है, ठीक है, बस दूर से ही देखते रहो, सब कुछ करते रहो। तुम्हारे बाल बादलों की घटा के जैसी है। अप्रैल हो सकता है आपके लिए लकी हो। वर्क, वो अभी वर्क पर फोकस्ड है, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट जो हमारे पास आया है वो है, वो आप दोनों के बीच में सब कुछ ठीक करना चाहते हैं, लेकिन टावर का डर लग रहा है। I am too shy to confess, वो अभी जो है बहुत ही शर्मिंदगी फील कर रहे हैं कि मैं अगर कन्फेस करूँ, स्वीकार करूँ कि मैं आपको प्यार करता हूँ तो आप हंसेंगे। और यहाँ पर क्वीन ऑफ कप का कार्ड भी आया है, प्यार तो करते हैं लेकिन दिखाते नहीं है, ठीक है। और ये भी कह रहे हैं कि मैं आपके लिए फाइट करूंगा। अरे क्या धक्के फाइट करोगे? जो आदमी अपने परिवार से नहीं निकल करके अपने Partner के लिए स्टैंड नहीं ले सकता वो क्या धक्के फाइट करेगा? मुझे तो नहीं लगता कि ये पर्सन कुछ फाइट करेगा। मैं तुम्हारी फोटो देखता हूँ, फोटो से गुजारा कर लो भाई, शादी फोटो से कर ली होती। तो ये थी गाइस सेकंड पाइल की रीडिंग। आई होप गाइस ये रीडिंग आपको रेजोनेट हुई। रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching, till next video, take care, bye bye.